है जो कि आधरो दस्तों वेलकम टू माइय ऊटीब चैनल और आज की इस वीडियो में लोग डिसकेस करने वाले हैं कि डॉक्ट एरिया कैसे इसे करते ने से जब लोग ड्रोइङ प्रिप्रिक्ट करते हैं ठीक है तो डख अर्या करना पड़ता है डख एरिया कल्कुलेट करना पड़ता है डख अरिया कल्कुलेट हम लोग इसलिए करते हैं टाकि इतना енल लेют के लिए उस रिख निकालने के लिए। सबसे पहले हम लोग इस वीडियो में duct area calculate और duct area calculate करने के बाद फिर gai sheet calculate करेंगे कि करके आएगा और उसमें कितना percent मं लोग scrap का consider करते हैं रहिंकि जब वहाँ साइट पे as per site condition जब भी duct बनेगा duas two square meter का कोई sheet है तो उसमें से scrap भी निकलेगा ठीक है तो number of GI sheet कैसे निकलता है तो number of GI sheet निकालने के लिए आपको जैसे माल लिए फर्मूला हो गया number of GI sheet निकालने के लिए आपका हो जाएगा जैसे total duct area total duct area हो जाएगा divide by कर दिजे यहां पर area of area of one GI seat अब क्या होगा कि जितना भी हम लोग duct area calculate करेंगे उसका जो area आएगा उसमें अगर एक seat के एरिया से हम लोग divide कर देंगे तो number of GI sheet निकालने के लिए निकालने के बाद हम लोग उसमें कितना percent scrap add करेंगे ठीक है जो बेकार हो जाता है तो वह कितना percent होगा तो अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe कर लिजे यह start करके इस वीडियो को जैसे कि आप लोग देख रहे हैं एक यह जो duct देख रहा है मैं दिखा रहा हूँ आपको यहां से एक machine लगा हुआ हुआ सब्सक्राइब करते हैं अगर नहीं पता होगा तो बताईए मैं इस फिडिकल वीडियो बनाऊंगा उसके बाद एक लेनम हम लोगों ने लगा दिया लेनम लगाने के बाद एक ड़क्ट ऐसे चला गया यहां से तो यहां से हो के यहां तक सप्लाइ कर रहा है ठीक है और यहां पर कॉलर लगा हुआ है यह यह रिडर बिखलब दिकराए अप लेनियर गील लगा हुआ कंट्यूर्स रिल्ट यह सप्लाइयो रिटर्न के लिए हम लोग कर रहे हैं यहां उसके बाद एक डाकट आपका है यहां से निकलना यह भीचीडी लगा हुआ है जिसको जी को जिसको ऑचन्ट्रोल करते हैंया हमारा है यह फ्लो है यह फ Random क्वांतीटी को के लिव dua को करता है कि हमें इत्सक्र्थ कितना थी एंपम प्लो कराना है उसके वाद यह डाक का का ऐसे यहां तख इंड हो जा रहा तो यह डाक है हम लोग निकालेंगे पूरा मैंली इस्टेड डर्क है इसमें हाई इल्बो है और यह बाभी देशर लगा हूआ है तो आइए और ते यह और क्ला अठीक जुल्सकरा लगा हुआ है अब जैसे जब भी हम लोग एरिया निकालेंगे तो अगर आप नए हैं तो थोड़ा समझने में दिक्कत होता है क्योंकि समझ में नहीं आता है कैसे अरिया निकाले तो आप एक चीज कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं जैसे माल लिजिए यह माल लीजी एक है फी लगा हुआ ठीक है एक लगने के बाद अब यह मेरा डक्ट हो गया यह स्पे डक्ट हो गया उसके बाद यहां से एक यहां से एक रेडूसर लग गया रेडूसर लगने के बाद फिर एक यहां पर हो गया अब माल लिजे यहां पर डक्ट इंड हो गया तो इसको आप सेक्शन में डिवाइड कर लिए सेक्शन में डिवाइड कर लिने से आपको क्या होगा कि आसानी होगा जैसे माल लिजे यहां से यहां तक एक सेक्षन वन हो गया इसे माल लिजे ए टू ए टू इसके बाद यह हो गया सी उसके बाद यह हो गया डी तो एस तरीके से आप निकाल सकते तो जैसे आप लिखेंगे section 1, 1 आपका क्या है state, state duct हो गया, उसके बाद मानले यह 2, अब 2 नमबर हमारा क्या reducer है, center taper reducer है, high taper नहीं है, center से यहां से यह taper हो रहा है, ठीक है, तो यह आपका reducer हो गया, उसके बाद 3 नमबर में भी क्या है आपका state duct है, इस तरीके से आप divide कर सकते हैं, मैं आपको करकर दिखाता हूँ, तो मान लिजिए, यहां पर हम लोग मान लेते हैं, यह कितना, एक नमबर duct हो गया हमारा, एक में अब क्या है, state duct है, state duct है, अप लेनम का माउथ कनेक्शन जो size दिया हुआ है, machine का, machine का size कितना है, 250 by 1250, and 950 height है, इसका, ठीक है, अप लेनम का height मेरा कितना है, 600, 600 है, इसका dimension में लोग ले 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 पहले, width, और height कितना है, इस mouth piece का width है मेरा, 1200, और, इसका length हो गया 500, और height है, इसका, प्लेनम, यहाँ पे जो प्लेनम लगा हुआ है, और इसको connect करने के लिए, दोनों तरफ से एक एक इंच काम है, ठीक है, तो, 550 mm, इसका height है, तो, जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि, state duct का, area क्या होता है, 2 into width plus height into length होता है, ठीक है, width plus height into length हो गया, मतलब यह perimeter हो गया, into length हो गया, perimeter को multiply करा देंगे, प्लेन से, जब भी आप area calculate करेंगे, area calculate करने से पहले आपको, आपके पास एक sheet होना चाहिए, Excel sheet जिसमें आप proper लिख सकें, ठीक है, तो मान लिज़ें, मैं यहाँ पर लिख जाता हूँ, एक number में, एक number में मेरा क्या था, connection piece है, एक number मेरा connection piece है, यहाँ पर size आप लिख सकते हैं, duct size में, जैसे width हो गया, width हो गया, height हो गया, length हो गया, यह length हो गया, width मेरा कितना था, 1200 था, height कितना था, 550 और length है, 500, आप यहाँ पर area निकाल सकते हैं, area निकाल सकते हैं, Excel sheet में, अब Excel sheet में area आपको लगाने आता होगा, area के लिए आप क्या करेंगे, 2 into width plus height, width plus height हो गया, मेरा, और into कर देंगे length, और square meter में हमको calculate करना थो, square meter में हमको, यहाँ पर इसको calculate कर देंगे, तो 1.75 square meter आगया, 1.75 square meter में calculate करके भी बता जाता हूँ, calculator के, आप एक एक करके calculator से calculate कीजिए, या फिर Excel sheet में formula लगा दीजिए, उसके according वो calculate होता चला जाएगा, तो width प्लस height हम में रहा है, तो width कितना था 1200, height कितना था 550, इंटू 2 कर देंगे, इंटू कर देंगे, इसमें length से multiply, 500 हमको square meter में change करना है, तो 1 पर 60, इससे divide कर देंगे हम, तो square meter में आ गया, अब square meter को square feet में हमको change करना है, तो 10.76 से multiply कर देंगे, तो 18.83 square feet आ गया, ठीक है, यहाँ पर हम लिख देंगे area क्या हो गया, इसक्यू, square meter में हो गया, फिर area हम लोग लिख देते हैं, square feet में भी ठीक है, अब square feet में area निकालने के लिए अब क्या कर सकते हैं कि area square meter into 10.76 कर देंगे, तो 18. इतना आपका आ गया, ठीक, अब next चलते हैं, planum आ गया, अब planum का area निकालने के लिए क्लिए क्लिए आप लिख देंगे, आप लिख देंगे आप दो number में क्या है मेरा, planum का dimension क्या है, planum का dimension लिखने के लिए आप यहाँ लिख सकते हैं, पंदरसो वीड्थ है, ठीक है, पंदरसो यह वीड्थ है, और 1000 इसका depth हो गया, length हो गया और height है 600, ठीक है, तो यहां पर लिख देंगे 1500, और height कितना हो गया, 600, और depth इसका length कितना दे में रखा है, ग्यारघणा, ग्यारघणा, जैरसो लिख है ठीक, अब सेम फर्मूला हम अगर अप्लाई कर देंगे इसमें भी एइस निकल के आगे मेरा उसके बाद नेक्स्ट देखते है नेक्स्ट क्या है अब हम इस तरफ चलते हैं इस तरफ चलने के लिए यहां पर इस्ट्रेट डग्ट एक है जिसका लेंद इतना है में पास 2199 mm और डग्ट का डाइमिंशन है शाड़े 800 भाई 350 मतलब विड्थ है 850, हाइट है 350 इस्ट्रेट डग्ट ठीक है इस्ट्रेट डग्ट है विड्थ है 850, हाइट है 350 और इसका लेंद कितना है 289 mm हम यहां पर लिख देंगे 269 mm आप अटोकैट से अगर करेंगे तो एक्जाक डामेंशन आपको मिल जाता है अगर सेम यही पर अगर मिजरमेंट आप करेंगे लेंद तो अगर लेंगे यूनिट मिजरमेंट करके अगर पीडियेख से तो थोड़ा सा ऊपर नीचे आता है एकुरेट नहीं आता है ठीक है तो यह आट सो पचास बेटीन सो पचास का डगता जिसमें यह यह एस्टेट डख्ट है अब इस्टेट का तो सेम फर्मुला होता है है तो इन्ट विट्स पुलश है लेंथ सेम फर्मूला हम अपलाई कर देंगे हाँ थो आपके निकल गया मेरा अब चार नंबर में मेरा क्या था एलबो है वहां पर अब एलबो का ऐरिया कैसे निका खलने के लिए सेम फर्मूला होगा थोड़ा सा चेंज होगा एलबो का एरीया निकालना है अगर आपको ठीक है एल्बो का कैसे निकलता है एल्बो का जैसे मानली जी टू इन्टू होता है विट प्लस हाइट हो गया इन्टू एल्वन प्लस एड्टू डिवाइड बाई टू लेंथ का एबरेज ले लेते हैं क्योंकि दो लेंथ आप यहां पर होता है दो लेंथ दिख रहा है आपको इन दोनों लेंथ काम निकाल लेते हैं मानली यह सौर्ट लेंथ या पिर यह माक्सिमुम अला लेंथ ले लेंगे तो एरिया गड़ बड़ आ जाएगा आपका तो यहां पर यहां पर साइज तो सेम है आट सो पचास में तीन सो पचास एल्बो आप आटोकेड में कलक्वूलेट कर सकते हैं कि अनुटेट में जाईए है कि अनुटेट में जाने कि बाद आप एन आर्प लेंथ हो गया पहलेरे अग्यारक लेंथ में यहां का लेंथ आप कलकुलेट कर लिजिए 236 है और यहां का लेंद कितना है अप्तों 151 तो यहां पर हम एबरेज लेंद लिखा निकाल सकते हैं 151 प्लस 236 एक्वल टू 1800 और इसका एबरेज मेरा कितना हो जाएगा एपना डिबाइड बाइड बाइड टू तो 903.5 हो जाएगा अब सेम फर्मूला में अप्लाइ कर देंगे तो अलबो का एरिया भी निकल के आजाएगा अब नेक्स चलते हैं नेक्स क्या है नेक्स एस्पेट डख्थ है सेम आट सो पर तास भाई तीं सो पर तास का डख्थ है यह भी कितने का है आट सो पचास भाई तीं सो पचास का और कितना लेंद था उन्चास छपपन उन्चास छपपन ठीक है इस्टेट डख्थ है तो सेम फर्मूला हम लोग अप्लाई कर देंगे इसका अरिया निकल के आ जाएगा उसके बाद छे नंबर में मेरा क्या है रिड्यूस है अब रिड्यूसर रिड्यूस हो रहा है अब रिड्यूसर का आप लोग ने पढ़ा होगा फर्मूला कैसे फर्मूला उससा होता है रिड्यूसर का रिड्यूसर के क्या होता है विड़् वन प्लस अइट वनफ कलूस I2 कुर इस में व्लोग कर देते हैं लेंथ से मल्टिप्लाई कर दे तो आईए यहां पर लिखते हैं अब तोड़ा साब को रिडूसर के लिए जैसे चेंज करना पड़े गाता रिडूसर का एरिया हम लोग यहां पर निकाल लेते हैं डारेक्ट माई एरिया यहां लिख देता हूं ठीक है काल्कुलेट यहां पर लिख देते हैं कितना था आट सो पचास पलस तीन सो पचास पलस साथ सो पलस तीन सो पचास हाइट सेम है एंट इंटू मुल्टिकलाई कर देंगे हम तू से ठीक है या फिर प्रोपर मैं करके दिखाता हूं अब जो Reduser Reduser के ऐरिया मैं यहां पर निकालता हूं Reduser Reduser के ऐरिया में आपको क्या कहता है Width 1 Хight 1 Width 2 And height 2 उसके बाद area आपको square meter और square feet में चाहिए हम इसले निकाल देना तकि यहां पे पर कॉलूम आपका कम पड़ रहे हैं मैं रिडिउसर का अलग से निकाल देता है तो रिड्यूसर वन मेरा कितना है 850 by 350 का है फिर एक तरफ रिडूसर के साथ सो भाई 350 का हो जा रहा है तो एरिया मेरा कितना हो जाएगा अग्सो पेचाइब ने ये मेरा गया बांध सो जो और इस में बाइस करना है हमें दो से जो से मॉल्टिप्लाइ करने के बाद प्रतालीश ओ गया और इसमें हम डिवाइड सबाइर स्फॐर मींटर में सक के चंग साथ करणने के लिए हम दीवाइट करने के यह लो टीनग 3456 भी यह अगया रिडूसर के सबाइब लिकार में अब एस्वार्थ प्रिक्ञoking करना हमको चने चार्थ का एरिया है उसको 10.76 से multiply कर देंगे तो यह आगया reducer का area नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट मेरा फिर से एक state duct है और जिसका length कितना है state duct का मेरा 418, 750, 700 by 350 का duct है जिससे 3310 CFM जा रहा है तो यहां पर भी हम लिख देते हैं state duct का 700 by 350 और length size का 1418 तो यहां पर्मूला हम अप्लाई कर देंगे यहां पर कि एक्स एक्स बाइस स्क्वार फिट आ गया अभी हम reducer का अलग निकाल के चल रहा है बाद में हम लोग क्या करेंगी elbow और state duct का area plus reducer का area दुनों हम लोग एक में calculate कर देंगे ठीक है उसके बाद next फिर एक reducer है यहां पर reducer का length देख लेते हैं कितना 500 mm और एक side इस reducer का size है आपका 700 by 350, 550 by 350 तो यहां पर हम लोग लिख जते हैं second reducer 700 by 350, 550 by 350 है ठीक है और area के लिए हम लोग same formula apply करेंगे reducer का, यह reducer का area हमारा निकल के आ गया, 0.042 square feet, next हमारा क्या है, एक state duct है, अब state duct का area length कितना है, 45-74, size है 550 by 350, so state duct में आ जाते हैं, seven number में क्या size है, state duct है, और एक इतना है 550 by 350 का duct है, और इसका length मेरा कितना था, 4774, 4774 length हो गया, same formula हम apply कर देंगे, तो मेरा निकल के आ जाएगा, state duct का area, उसके बाद next, एक और reducer है मेरा, इसा side taper है, यहाँ side taper length कितना 600 mm दिया हुआ है, one side कितना है, 550 by 350, other side 350 by 350, तो इसका भी हम निकाल लेते हैं area, third reducer मेरा है, size कितना है, 550 by 350, उसके बाद 350 by 350, तो इसका भी area निकल सकते हो, आप, same formula हम apply कर देंगे, ठीक है, और reducer का formula क्या होता है, मैं यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, 2 into w1 plus h1 plus w2 plus w2 plus h2 into length होता है, यह reducer का formula है, यहाँ पर apply कर दिया मैंने, उसके बाद third मेरा क्या है, एस ट्रेट डक्ट है, 350 by 350 का एस ट्रेट डक्ट है, जिससे 1530 CFMO के जा रहा है, जिस 3046 length है इसका, next firm चलेंगे, 8 number में देखेंगे, एस ट्रेट डक्ट है, मेरा कितने का है, 350 by 350 का है, और length कितना साथ, 3046 length हो गया, यहाँ फर्मूला मैंने apply कर दिया, एस ट्रेट डक्ट का फर्मूला, 2 into width plus height into length, तीक है, उसके बाद square meter में और square feet में area मेरा निकल के आ गया है, यहाँ पर, उसके बाद next देखते हैं हम, next मेरा elbow है, अब elbow का length निकाल लेते हैं, खोटा और inner और outer length, 785 और 236 ठीक है, और इस elbow का size क्या है, 350 भाई, 350 हूंकि इधर भी जो duct आ रहा है मेरा, यहाँ तक 350 भाई, 350 का duct आ रहा है, तो elbow size भी duct का size इतना होगा, उतना ही होगा, तो elbow का area निकालने के लिए हम, no number में मेरा क्या है, elbow है यहाँ पे, 350 भाई, 350 का, और यहाँ average length कैसे निकालेंगे, average length निकालने के लिए हम यहाँ देख लेंगे, 780, 236, 780 plus 236, divide कर देंगे, इसमें 2 से, इसका average length कितना होगा, 510.5, यहाँ पे enter कर देंगे, हम 510.5, और same formula हम apply कर देंगे, जो state duct का था, elbow का भी formula होता है, जो कि मैंने यहाँ पे बताया था आपको, तो उसके लिए proper जैसे मैंने यहाँ पे reducer का बनाया था ना, वैसे आप elbow का एक बना सकते हैं, और state duct reducer और elbow सबके area को बाद में एक गगा calculate करके total duct area आप निकाल सकते हैं, बट मैं अभी आपको direct यहाँ पे बता रहा हूँ ठीक है, समझाने के लिए, उसके बाद next मेरा कितना है, यह भी 350 का duct है, और इसका length कितना है, 3929, 3929 है, यह straight duct है कितना, 350 भाई, 350 का length है, 3739, तो इसका area भी निकल के आगिया मेरा, अपने square feet, एक बार आप यहाँ पे calculate करके देख भी लीजिए, 350 प्लस 350, इंटू, तू कर देंगे, इंटू कर देंगे कितना, 3729, डिवाइड भाई कर देंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5.22 square meter हो गया, 10.76 कर देंगे, तो square feet में आ जाएगा, 56 square feet, ठीक है न, उसके बाद next चलते हैं, next मेरा क्या है, next record reducer, 350 भाई, 350 का, और उसके बाद, यहाँ पे जो duct size है, वो कितना है, 250, width कम हो गया, लेकिन height हम लोग सेम maintain करके रखे हुए, शुरू से आफिक दाख, ठीक है न, सेम reducer है, कितना, 350 भाई, 350, यहाँ 250 width हो गया, height, से हमें 350, तो यहाँ इसका reducer का area निकल के आगया, reducer का area, fourth reducer जो था मेरा, उसके बाद next duct है, मेरा कितना length है, यहाँ से, इस point से length अगर हम देखते हैं, इस point तक कितना length है, 43, 82, 43, 82, 350 भाई, 350 का duct है, straight duct, ठीक है न, straight duct है मेरा कितना, 250 width है, 350 height है, और इसका length है मेरा, 43, 82, 43, 4,382 mm, यहाँ पे 56 square feet, इस duct का area आ गया, उसके बाद हम चलेंगे, अब इस duct में हम यहाँ से, यहाँ तक calculate कर लेते हैं, कितना color लगा हुआ है, यह color का जो length होता है, यहाँ के यहाँ तक, आप देख लिजिए, 750 और इस drawing में भी आपको कहीं न कहीं पे लिखा होगा, ठीक है न, आप drawing से भी देख सकते हैं, बट अभी आप duct का area निकाल रहे हैं, तो आप calculate करके निकालो, डख का area, 750 हम मेरा width हो गया, इसका length कितना हो गया, 300 और, तो color का area निकालने के लिए, जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे 750 width है, 300 length हो गया, और grill हम यहाँ पे change का लगा रहे हैं, तो color भी हम यहाँ से change के height का color निकाल रहे हैं, तो इसको भी हम लोग state duct में consider कर लेते हैं, और total number अब कितना color होगा, उतमें से multiply कर देंगे हम, तो अब 750 by डेर सो हो गया इसका height, और 12 number में आप लिख सकते हैं color, जिससे हम air supply करेंगे, 750 है 1500 mm है, length कितना है, 300 का है, और इसमें multiply कर देंगे, कितना number है, ठीक है, तो टोटल number of color कितना था मेरा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, दस color तो मेरा, एक size का हो गया, ठीक है, उसके बाद, एक, दो, तीन, चार color है, एक size का, इसका भी हम अलग से निकालेंगे, तो दस color हो गया, एक वल्टू कर देंगे, जिपना square fit area यहां पे आया है, multiply कर देंगे, दस से, तो टोटल मेरा कितना हो गया, 58 square fit area निकल के आ गया, ठीक है न, या फिर आप डाइरेक्ट यहां पे भी लिख सकते हैं, तो अभी मैं यहां अलग से calculate का लिए, हमने टोटल number of, दस color है, दस color यहां पे मैं लिख देता हूं, next आपका 13 भी color ही है, और उस color का size कितना था, चार था ठीक है न, चार color है, इसका हम average length निकाल लेते हैं, यहां का length कितना है, 334, कि size तो same है सब का, 334, 484, 334, 484, पलस, 634, 834, उसके बाद यहां पे कर देते हैं, पलस, 634, पलस, 834, तो total 286 आगया है, ठीक है, और इसका size क्या है, इसका size आपका 450, सब का 450 है, यहां भी एक cross check कर लेते हैं, कितना है इसका, 450 है, ठीक है, उसके बाद, 450 width है, high term डेड़ सो लिए हुए हैं, और length कितना हो गया, अपका 286, 286, लेंथ कर दिया मैंने, ठीक है, तो यहां पे 29 square feet निकल के आगे, अब जैसे यहां पर मैंने 300 height लिया, ठीक है, अगर 300 height था, और length मैंने एक color का length कितना लिया, एक color का length 300 लिया, अगर 10 color है total मेरा, तो 10 color into 300 length कितना हो गया, 3000 meter हो जाएगा, और width height सेम है, तो 3000 meter अगर हम यहां पर कर दें, तो area आप यहां पर देखेंगे, untown square feet होगा, 3000 area अगर हम यहां पर कर दें, untown square feet होगा, तो इस पर हम लोग delete कर देते हैं, तो एक side का हमने क्या-क्या state duct हो गया, color हो गया, और जो भी elbow reducer था, उसका मैंने, हमने area निकाल लिया है, ठीक है, उसके बाद next चलते हैं, second side में, second में क्या है कि हमारा एक duct जा रहा है, यहां से, कितना size duct का, 700 by 350 का, 3300 CFM लेके जा रहा है वो, और फिर इस duct का length कितना है, इस duct का length 52,69 हो गया, फिर यहां तक same side, 52,69 प्लस, 43,69, हम लोग अभी, जैसे, GI seat निकालने के लिए calculate कर रहे हैं, तो, इस duct के length को, अगर मैं यहां तक, अगर calculate कर दूं length, तो हम लोग क्या करते हैं, कि एक पूरा ऐसे, यहां से यहां तक का state duct calculate कर लेते हैं, elbow भी उसी में, include कर देते हैं, ठीक है, आप अलग अलग निकालना है, straight duct का निकालना, फिर elbow का निकालना, फिर straight duct का, क्योंकि मैं एक एक करके निकालूं तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, तो 700 by 300 का duct है, state duct 14 नंबर में रख्या है, कितने का है, 700 by 350 का duct है, और length कितना हो जाएगा, हम क्या करते हैं, फिलाल दोनों के length को add कर देते हैं, बट आप अलग निकालना, जैसे मैंने पहले वाले में निकाला था, तो 5269 कर देता हूँ, मैं उसके बाद 1569 कर दिया, तो length total कितना हो जाएगा, 104828 mm, तो 104828 mm कर दिया तो यहाँ पे इसका total square feet में area निकल के आगया 235 square feet, उसके बाद next मेरा क्या है, same reducer लगा हुआ है, जिसको taper भी बोलते हैं, तो 587 mm length है इसका, और एक side इसका length, size के है 700 by 350 और दूसरे तरफ 600 by 350, तो हम reducer में add कर देते हैं, 5th number reducer, 700 by 350 और 600 by 350 height, तो इसका area निकल के आगया, इतना, 0.043 square feet ठीक है, उसके बाद next है मेरा state duct ही है, अब state duct का length ले ले लेते हैं, आपको हर एक का length निकालना पड़ेगा खोट से, तो 600 by 350 का duct है मेरा state duct है, state duct है कितने का है, 600 by 350 का duct है, और इसका length दिया हुआ है, 4332, 4332, और फिर इसका area निकल के आगया, 88 square feet आगया, उसके बाद फिर से एक taper लगा हुआ है, taper का side 600 by 350 और 425 by 350 हाइट हो गया, जब भी आप duct design करें, तो एक चीज़ ध्यान में रखना, आप कोशिज करना, शुरू से लेके आखरी तक duct के height को maintain करके रखो, क्योंकि height तो आपके अपका constant होता है, वो as per ceiling height decide करते हो, और duct बनाना भी आसान हो जाता है, अगर माल लिजे, यहाँ पे height कुछ और है, यहाँ पे जो taper piece बनेगा, वो थोड़ा चारों तरफ से reduce होके बनेगा, लेकिन अगर same height रखेंगे हम, तो उपर नीचे जो होगा, वो same size का होगा, सिफ हम side से reduce कर देंगे उसके, तो width, width, width और height में थोड़ा सा फरक परता है, बट वो चारों तरफ से reduce होके नहीं आएगा, डग, ठीक है ना, तो next है मेरा reducer है, 300 by 350, 300 by 350, उसके बाद 425 by 350, यह एरिया निकल के आगे मेरा, 0.37 square feet, उसके बाद फिर से एक straight duct 425 by 350 का, 432 इसका भी length है, 425 by 350, यहाँ पर हम calculate कर देते हैं, एक straight duct कितना है था, 425 by 350, और height size का 432, यह मेरा बहतर square feet निकल के आगे उसके बाद फिर next चलते हैं, फिर से एक taper है, एक छोटा सा taper है, यहाँ पे भी 600 height है, अब इसका size क्या है दोने तरफ का, 425, 350, 450, 425, 350, उसके बाद, 300 by 250, यहाँ last duct है थोड़ा सा इसको change कर दिया, तो एक reducer ही, जैसा मैं बता रहा था कि, चारो तरफ से reduce होके बनेगा, बट, एक बना सकते हैं, लेकिन आप हाट duct के बाद अगर height कम कर दें तो सब reducer change हो जाएगा, और finally duct लगने के बाद आप देखेंगे तो आच्छा भी नहीं लगएगा, उस तरीक एक ड़क्ट ठीक है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं, 425, 350, और next मेरा 300 by 250, 300 by 250, यहाँ पे यह रख 300 by 250, जो कि के 160 CFM लेके जा रहा है, इसके फुलो हो रहा है, उसके बाद next है duct 300 by 250 का, इसका length देख लेते हैं, कितना 43 00 mm, यह straight duct है, तो straight duct के लिए हम यहाँ पे same formula apply कर सकते हैं, कि इतना 300 बाई 250 का और 43 सो लेंथ है इसका 50 स्कॉर फिट इसका निकल के आ गया ठीक है तो इस में हमने तो निकाल दिया साइड वाला स्टेट लेंथ बट यहां भी रह गया मेरा ठीक है अब कॉलर के लिए क्या करना होगा अलग से मुग निकाल लेकाल द लेंथ अब कॉलर का साइज क्या है को लोग्जा मेरा है यहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं कि 330 दे रहे हैं एक ही कॉलर से तो हाइट क्या रखा हुआ है अब सेम कॉलर जो एक साइज के कॉलर कितने हैं एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ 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 कॉलर है जो की 600 का है तो यहां पर मैं लिख देता हूं आठ कॉलर जो मेरा है कितना 600 भाई 100 mm का है और लेंग पीस का 250 एक कॉलर कलेंप 250 है इंटु आठ कर देंगे तो आठ कोलर कालेंप आ जाएगा मेरा þो ऑजार तो आठ कोलर का मैरा कितना निकल के आग contact पीसे-स हुक्वाइर पीट अब दो कॉलर और बच गया अब तो कॉलर जो कि इतना वजाएगा लेंथ 600 हो गया और हाइट हंडेट सेम है लेंथ इसका 357 हो गया और इसका लेंथ हो गया 532 तो आड़ कर देते हैं कि इतना 889 mm लेंथ हो गया और यह कॉलर दो कॉलर सेम साइज का अच्छे सो बाई हंडेट का है 889 mm लेंथ हो गया इसका दोनों का लेंथ मैंने आड़ कर दिया ताकि आठ कॉलर का हमें अलग से निकालना पड़े हमने एक नहीं लेंथ को आड़ कर दिया और एक और चीज मैं बताना चाहूंगा जब भी आप डग डिजाइन करना तो डग डिजाइन करते टाइम आप एक चीज धियान रखना डग को हमेशा एक तरफ से रिडिउस करने से क्या आपको दिख रहा है कि जो हमारा कॉलर साइज बन रहा है एकदम सेम साइज का कॉलर बन रहा है और दोनों तरफ से हम रिडूस करेंगे और इस तरह से रिडूसर भी बनाना असान हो जाता है साइट पे और दोनों तरफ से हम रिडूस करते हैं एक तो सब कॉलर का अलग-अलग से साइज लेके बनाना पड़ेगा फिर उपर नीचे हो जाता है connection करते टाइम और एक साइज का हम लोग क्या करेंगे कि एक का मैंने मिजरमेंट ले लिया और एक बैठे वो जो आपका वरकर होगा वह दस आट नो कॉलर जीतना सेम साइज का कॉलर रहा और बना देता है ठीक है ना तो फाइनली हम लोग यहां पर ड़क का एरिया कल्किलेट कर लिया तो यह यहां पर मैं क्या लिख सकता हूं तो यहां पर मैं लिख सकता हूं टोटल तोटल ड़क्ट एरिया अब टोटल ड़क्ट एरिया में क्या क्या आएगा यहां पर आइड कर देते हैं टोटल इस्वाइर फिट में कितना एरिया आया था इस्वाइर फिट में कर देते हम एक न 1249 square feet और यहां पर कितना इसको भी सम कर देते हैं Reducer जो था, Reducer मेरा कितना आ गया, 0.61 square feet 0.261, ठीक है ना, अब यहां पर आ गया, square feet में area अब यहां पर state duct और elbow का जो area था, total मेरा 1248 square feet और Reducer का area आ गया, 0.26 square feet अब total area मेरा कितना हो जाएगा, total area add कर देंगे हम तीनों duct को प्लेन में state duct, elbow और Reducer सब को add कर देंगे, add करने के बाद कितना आ जाएगा, 1249 plus add कर देंगे इस Reducer वाले को total मेरा कितना आ गया, 1249.26 square feet, duct मेरा exact जो surface area डट का वो निकल के आ गया, अब हमें इसमें क्या करना पड़ेगा scrap add करना पड़ेगा, तो add हम लोग कितना करते हैं कि 30% 30% scrap add कर देते हैं, इसका 30% कितना हो जाएगा, 1200 इतना into 1.3 कर देंगे, तो 30% add हो गया, इसका 1224 square feet आ गया, ठीक है न, अब जो GI seat होता है, GI seat GI seat का size होता है, अपना width और length जो area हो गया, GI seat का, width कितना होता है, जैसे 1000 mm होता है, और length होता है, 25 मतलब, diameter by 1 meter का होता है, तो इसका area हम कैसे निकाल सकते हैं, इसका area, एक seat का area निकल जाएगा square mm में निकल के आए, तो square, square meter में, 0.5 square meter निकल के आगया, और 0.5 square meter में हम 10.76 से multiply कर देंगे, तो निकल के आगया, 26.9 square feet, यह एक seat का area निकल के आगया, और total हमारे पास कितना area है, डक का, 1624, तो यहाँ पे हम आप निकाल सकते हैं, total number of, total number of GI seat required on site, ठीक है, अब total number of GI seat required on site कितना निकल सकता है, अब total मेरे जो duct का area था है, including scribe, उसको divide कर देंगे, एक seat के area से, कितना निकल के आगया, 60 seat, हम लोग 60 seat, 61 seat, तो nearly equal to, हम इसको हम कर देंगे, 61 seat, ठीक है, तो 61 GI seat हमें, order करना पड़ेगा, so I think, यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और समझ में भी आया होगा, अगर इसमें कुछ समझ में आपको नहीं आया है, तो आप comment करके बताएए, मैं आपको और detail में समझाने का कोसिश करूँगा, और आप topic भी comment कीजिए, ताकि किस topic पे वीडिय आना है, next मैं वो भी वीडियो बनाऊंगा, so इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं, next वीडियो में, thank you so much